Hello friend, नमस्कार, आप सबका हमारे यूट्यूब चैनल में स्वागत है। आज के हम इस वीडियो में देखेंगे मोस्ट इंपॉर्टेंट यानी current affair 21 April के 21 April and twenty second, twenty first and twenty second April के मोस्ट इंपॉर्टेंट जो क्वेश्चंस हैं, current affairs के क्वेश्चंस हैं दोस्तों, उनको हम कवर करेंगे। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए। अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं, चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, ताकि इस, इसी तरह most important current affairs and other subject से रिलेटेड, अदर टॉपिक से रिलेटेड वीडियो आप तक पहुँच सके। सो चलिए स्टार्ट करते हैं मोस्ट इंपॉर्टेंट current affairs से। देखते हैं पहला क्वेश्चन है दोस्तों, when is national civil services day observe in every year. दोस्तों ये वीडियो में क्वेश्चन जो कंटेंट हमारा कंसिडर किया गया वो इंग्लिश में है, बट हमारी जो लैंग्वेज होगी, भाषा होगी, वो हिंदी में है। तो सो आप यूपी बोर्ड से हैं या CBSE board, English medium, Hindi medium, इससे कोई इशू नहीं होगा, आपको क्लियरली सब कुछ समझ में आ जाएगा। तो प्लीज़ चलिए स्टार्ट करते हैं। When is national civil services days, दोस्तों पहला क्वेश्चन है नेशनल सिविल सर्विसेज डेज कब ऑब्जर्व किया जाता है। तो दोस्तों every year in 21 April को national civil services days observe, observe किया जाता है। तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप सभी को याद होने चाहिए, डेट्स, डेज से रिलेटेड हैं। नेशनल सिविल सर्विसेज डेज कब ऑब्जर्व किया जाता है, एवरी ईयर 21 अप्रैल को ऑब्जर्व किया जाता है। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन है who has won the twenty first year Rolex Monte Carlo master single title. तो दोस्तों Rolex Monte, Rolex Monte Carlo master single title किसने वोन किया, किसने जीता दोस्तों? तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है। इसमें पहला ऑप्शन है एंड्रे रूबेल्स, दूसरे हैं दोस्तों स्टेफेन सैंड टेस्ट पास। दोस्तों तो इस, इस Rolex Monte Carlo master single title किसने जीता है दोस्तों? स्टेफन्स ने जीता है। तो ऑप्शन बी करेक्ट है दोस्तों। जो इंपॉर्टेंट है, जो पॉइंट वाइज है, हम उसको कवर करेंगे ताकि ज़्यादा टाइम भी वीडियो लंबी लंबी भी ना हो और टाइम भी कम कंज्यूम हो। तो चलिए देख-, देखते हैं। तो इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा, रोलेक्स मोंटो ट्वेंटी फर्स्ट मतलब 2021 यानी 2021 में Rolex Monte Carlo master single title किसने जीता दोस्तों? तो स्टेफन टेस्टीस पास ने जीता है। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, when is world creativity and innovation day celebrated every year. दोस्तों उससे पहला क्वेश्चन था हमारा यूपी सिविल सर्विसेज डे कब ऑब्जर्व किया जाता है, 21 अप्रैल को। और इसमें दूसरा, दूसरा क्वेश्चन है ये डे से दोस्तों, world creativity and innovation days कब सेलिब्रेट किया जाता है? तो दोस्तों world creativity and innovation days भी 21 अप्रैल को ही सेलिब्रेट किया जाता है दोस्तों। इंपॉर्टेंट है, याद होना चाहिए, 21 अप्रैल को ही सेलिब्रेट किया जाता है world creativity and innovation days. चलिए अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है दोस्तों, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। Recently which of the following has release the state global climate report 2020। दोस्तों रिसेंटली एक रिपोर्ट आई है, state of the global climate report 2020 report किसके द्वारा दोस्तों रिलीज़ की गई है? इंपॉर्टेंट है, तो किसके द्वारा रिलीज़ की गई है? तो दोस्तों मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ये रिलीज़ की गई है वर्ल्ड मेट्रोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशंस के द्वारा, यानी ऑप्शन सी करेक्ट है, वर्ल्ड मेट्रोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशंस के द्वारा ये रिपोर्ट रिलीज़ की गई है। तो आप सभी को याद होना चाहिए, world meteorological, world meteorological organisations के द्वारा दोस्तों ये रिलीज़ की गई है। कौन सी रिपोर्ट है? State of the global climate report 2020 world, world meteorological organisations के द्वारा दोस्तों रिलीज की गई है।
चलिए अगले पॉइंट भी और अगले टॉपिक, अगला पॉइंट जो है इंपॉर्टेंट है उसको हम देखते हैं दोस्तों। वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम से है रिलेटेड क्वेश्चन है, वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम 2020-21 ये की रिपोर्ट आ चुकी है दोस्तों। इस रिपोर्ट में यानी प्रेस जो पत्रकार होते हैं उनकी स्वतंत्रता के बारे में बताया जाता है कि किस कंट्री में कैसी, कैसा माहौल है, पत्रकारिता कितने आसान है, कितनी कठिनाइयाँ होती हैं वहाँ पर करने में, तो रिपोर्ट रिपोर्ट सबमिट करने या देने में। तो दोस्तों इसके बारे में एक रिपोर्ट आती है, हर साल आती है दोस्तों world pre world press freedom index 2021 में। तो दोस्तों इसमें पहला पॉइंट है India has been placed in the one forty second, one forty two second position among the one eighty country. दोस्तों 180 कंट्री में इंडिया की 142वीं रैंक है। पहला स्टेटमेंट ये कह रहा है, पूछा है दोस्तों कौन सा स्टेटमेंट ट्रू है, और दूसरा स्टेटमेंट है दोस्तों Eritrea is the Eritrea is at the bottom, मतलब दोस्तों इरिटिया इरिटेरिया जो कंट्री है दोस्तों बॉटम प्लेस यानी 180 प्लेस पे है। तो दोस्तों इसमें तो बिल्कुल दोनों ऑप्शंस करेक्ट है। इंडिया की जो रैंक है दोस्तों 142 है और इरिटिया जो है लास्ट प्लेस पे है। तो दोस्तों हम सबसे पहले जानना चाहते हैं, आप सबको पता होना चाहिए कि फर्स्ट प्लेस पे कौन सा है दोस्तों। फर्स्ट प्लेस पे दोस्तों नॉर्वे है, नॉर्वे है दोस्तों फर्स्ट प्लेस पे। इंडिया की रैंक तो 142 आपको पता चल गई है, याद रखना है, इंडिया 142 रैंक पे है। और सबसे लास्ट में इरिटिया है दोस्तों, तो आपको क्लियर पता होना चाहिए सबसे लास्ट में कौन है दोस्तों, इरिटिया है। इंडिया की रैंक 142 है और फर्स्ट रैंक है नॉर्वे, सेकंड रैंक रैंक है फिनलैंड की। तो इंपॉर्टेंट है पॉइंट, याद जरूर रखिएगा, आने वाले एग्जाम्स के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन है where is Sabarmati reform river front is a being develop. दोस्तों साबरमती रिवर फ्रंट कहाँ पे डेवलप किया जा रहा है, तो मोस्ट इंपॉर्टेंट है साबरमती रिवर जहाँ पे है वहीं पे रिवर फ्रंट डेवलप किया जा रहा है दोस्तों अहमदाबाद में। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ऑप्शंस अगर देखना चाहते हैं तो ऑप्शन सी करेक्ट है, ऑप्शन सी अहमदाबाद करेक्ट है। अहमदाबाद दोस्तों तो करेक्ट करेक्ट ऑप्शन सी है, तो आप सभी को याद होना चाहिए। अहमदाबाद कहाँ पे है दोस्तों, आप जानते हैं गुजरात में है। तो गुजरात की कौन सी सिटी में साबरमती रिवर फ्रंट डेवलप किया जा रहा है दोस्तों, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो कहाँ पे है दोस्तों, क्लियर होना चाहिए, अहमदाबाद में। अहमदाबाद में दोस्तों ये डेवलप किया जा रहा है। तो प्लीज़ केयरफुली याद रखें कि पॉइंट को याद रखें, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आने वाले एग्जाम्स के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं दोस्तों। रिसेंटली दोस्तों आपने न्यूज़ में देखा होगा कि Sirui peak located, recently news में एक टॉपिक एक पॉइंट था दोस्तों, सिरुई पीक है, सिरुई सिरुई पीक के बारे में। तो दोस्तों ये सिरुई पीक कहाँ पे है, पीक मतलब चोटी है दोस्तों, पहाड़ी चोटी है, कहाँ पे है दोस्तों, तो मोस्ट इंपॉर्टेंट है किस किस स्टेट में है, तो दोस्तों आप सभी को याद होना चाहिए असम में है दोस्तों, असम में है सिरोई पीक। कहाँ पे है दोस्तों, असम में है। इंपॉर्टेंट है, क्लियरली याद रखिएगा सिरोई पीक कहाँ पे लोकेटेड है, रिसेंटली न्यूज़ में था, क्योंकि यहाँ पे कुछ जनजातियाँ रहती हैं जो हैं जैसे बोडो जनजातियाँ, गारो, खासी जैन जयंती टाइप्स की जनजातियाँ रहती हैं। तो रिसेंटली न्यूज़ में आया था, टॉपिक उठा था इसके बारे में। तो दोस्तों याद रखिएगा कहाँ कहाँ पे है, तो असम में है। सिरोही पीक कहाँ पे लोकेटेड है दोस्तों, असम में लोकेटेड है। तो चलिए अगले पॉइंट की ओर आते हैं दोस्तों। रिसेंटली आपने न्यूज़ में ये भी पॉइंट सुना होगा, नहीं सुना है तो क्लियरफुली वीडियो को देखिए। Ropar power plant recently news में एक पॉइंट और था चर्चा में कुछ टॉप टॉपिक थे दोस्तों, जिसका नाम था Rooppur Rooppur nuclear power power plant. दोस्तों new Rooppur nuclear power plant located कहाँ पे लोकेटेड है दोस्तों, आप सभी को याद होना चाहिए कहाँ पे है, ये बांग्लादेश में है दोस्तों, बांग्लादेश में है दोस्तों, बांग्लादेश में रूपपुर पावर न्यूक्लियर पावर प्लांट है, लोकेटेड है। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट याद होना चाहिए। तो आप सभी को इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इंडिया और रशिया की हेल्प से ये पावर प्लांट बनाया जा रहा है। न्यूक्लियर पावर प्लांट कहाँ पे डेवलप किया जा रहा है दोस्तों, बांग्लादेश में। रूपपुर न्यूक्लियर पावर प्लांट कहाँ पे है, बांग्लादेश में दोस्तों, बांग्ला। तो केयरफुली आप वीडियो को जरूर देखिएगा, नोट कर लीजिएगा जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है, या स्क्रीनशॉट आप ले सकते हैं। बांग्लादेश में है रूपपुर न्यूक्लियर पावर प्लांट दोस्तों। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। Who is the attorney general of USA दोस्तों USA United State of America का नया नए अटॉर्नी जनरल किसे नियुक्त किया गया है दोस्तों? मोस्ट इंपॉर्टेंट है द गैरी दोस्तों देखिए मेरिक ब्रेन गारलैंड को, मेरिक ब्रेन गारलैंड को यूएसए के नए अटॉर्नी जनरल नियुक्त किया गया है दोस्तों। यूएसए का नया अटॉर्नी जनरल किसे नियुक्त किया गया है दोस्तों? मेरिक ब्रेन गारलैंड को। मेरिक ब्रेन गारलैंड को यूएसए का नया अटॉर्नी जनरल नियुक्त किया गया है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखिएगा। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन है sometime seen in the news दोस्तों नो कुछ समय आपने न्यूज़ में देखा होगा, ministry observe ministry of government of India की कौन सी मिनिस्ट्री है दोस्तों जिन्होंने उड़ान स्कीम को इम्प्लीमेंट किया है? तो दोस्तों उड़ान स्कीम को किसने इम्प्लीमेंट किया है दोस्तों? तो याद रखिएगा ministry of civil aviation, ministry of civil aviation दोस्तों, ministry of civil aviation aviation ने इम्प्लीमेंटेशन किया है दोस्तों। क्या उड़ान स्कीम, उड़ान स्कीम का फुल फॉर्म भी आपको सभी को पता होना चाहिए दोस्तों। उड़ान स्कीम का फुल फॉर्म दोस्तों क्या है? उड़ान स्कीम का फुल फॉर्म है उड़े देश का आम नागरिक। ठीक है दोस्तों, आप सभी को याद होना चाहिए उड़े देश का, देश का आम नागरिक। दोस्तों उड़ान स्कीम का फुल फॉर्म है उड़ान का, यानी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा रिसेंटली 26 नए रूट, नए एयरबेस मतलब नए रूट से इंक्लूड किए गए हैं दोस्तों। तो उसी के से रिलेटेड ये क्वेश्चन था उड़ान स्कीम से रिलेटेड। तो इस उड़ान का फुल फॉर्म भी पूछा जा सकता है आने वाले एग्जाम में। इसका यह फुल फॉर्म है दोस्तों उड़े देश का आम नागरिक। ये किसकी मिनिस्ट्री के द्वारा इंप्लीमेंटेशन किया गया है दोस्तों? तो आप सभी को याद होना चाहिए, ऑप्शन बी करेक्ट है, मिनिस्ट्री ऑफ सिविल एविएशन के द्वारा। चलिए अगले पॉइंट के अगले टॉपिक की आते हैं। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। रिसेंटली आपने ये भी न्यूज़ में था, क्या था दोस्तों? हजारिया पोर्ट। हजारिया पोर्ट कहाँ पे लोकेटेड है, इंपॉर्टेंट है, ये रिसेंटली न्यूज़ में था। तो दोस्तों हजारिया पोर्ट कहाँ पे लोकेटेड है, तो इंपॉर्टेंट है, आप सभी याद रखिएगा, गुजरात में है दोस्तों। गुजरात में हजारिया पोर्ट लोकेटेड है दोस्तों। हजारिया पोर्ट कहाँ पे लोकेटेड है, इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इंपॉर्टेंट प्लेस से रिलेटेड क्वेश्चन है दोस्तों। तो हजारिया पोर्ट कहाँ पे लोकेटेड है, गुजरात में, तो याद रखिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं।
अगला क्वेश्चन है दोस्तों, मोस्ट इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन है, देखते हैं, What is the name of the Indian G seven Sherpa. दोस्तों इंडिया की तरफ से जी सेवन शेरपा में किसने सेलिब्रेट की, मतलब किसने पार्टिसिपेट किया था दोस्तों, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। जी सेवन ये फुल मतलब कंप्लीट डेवलप्ड कंट्री के द्वारा दोस्तों ऑर्गेनाइज मीटिंग की जाती है, डेवलप्ड कंट्रीज में पार्टिसिपेट करते हैं। तो डेवलप्ड यानी सेवन कंट्री हैं दोस्तों, seven country, seven developed country होते हैं, पार्टिसिपेट करते हैं। तो किसके द्वारा पार्टी ऑर्गेनाइज किया गया दोस्तों, तो मोस्ट इंपॉर्टेंट है किसके द्वारा, सुरेश प्रभु के द्वारा। ऑप्शन बी करेक्ट है दोस्तों, इंडिया के सुरेश प्रभु ने जी सेवन शेरपा में पार्टिसिपेट किया था दोस्तों, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं दोस्तों। अगले क्वेश्चन में बोला है, पूछ रहा है कि चेयरमैन एंड मैनेजिंग डायरेक्टर दोस्तों सीएमडी जिसे कहते हैं चेयरमैन एंड मैनेजिंग डायरेक्टर, किसे नियुक्त किया गया है दोस्तों, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, किसको नियुक्त किया गया है। तो चेयरमैन एंड मैनेजिंग डायरेक्टर किसको नियुक्त किया गया है दोस्तों, आप सभी देख सकते हैं ऑप्शंस में है। तो किसे नियुक्त किया गया है आप केयरफुली याद रखिएगा। चेयरमैन एंड मैनेजिंग डायरेक्टर किसके, ओएनजीसी के, oil and natural gas corporation, किसके नियुक्त किया गया है दोस्तों, तो सुभाष को नियुक्त किया गया है दोस्तों, सुभाष कुमार को नियुक्त किया गया है दोस्तों O L O N G C के चेयरमैन एंड मैनेजिंग डायरेक्टर। तो ऑप्शन आप देख सकते हैं सुभाष कुमार को, ऑप्शन डी करेक्ट है दोस्तों, बिल्कुल ऑप्शन डी करेक्ट है। सुभाष कुमार को ओ एन जी सी का, ओ एन जी सी का मैनेजिंग डायरेक्टर सी एम डी नियुक्त किया गया है दोस्तों, चेयरमैन एंड मैनेजिंग डायरेक्टर नियुक्त किया गया है दोस्तों किसको, ओ एन जी सी का सुभाष कुमार को। सुभाष कुमार याद रखिएगा, सुभाष कुमार है ओ एन जी सी के नए चेयरमैन एंड मैनेजिंग डायरेक्टर। दोस्तों रिसेंटली न्यूज़ में ये भी था कि Phaltan is a located place. दोस्तों फाल्टन एक प्लेस है, वो कहाँ पे लोकेटेड है दोस्तों, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, तो आप सभी को याद होना चाहिए। फाल्टन एक प्लेस है, कहाँ पे है, महाराष्ट्र में है, तो ऑप्शन ए बिल्कुल करेक्ट है। महाराष्ट्र में एक प्लेस है, एक विलेज है जहाँ जिसका नाम है फाल्टन, तो ये कहाँ पे लोकेटेड है पूछा गया है, तो रिसेंटली न्यूज़ में था, तो याद रखिएगा महाराष्ट्र में है। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर जाते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट है, which of the following organisations, इसमें पूछा गया है दोस्तों एक रिपोर्ट आती है जिसका नाम है ग्लोबल जेंडर गैप रिपोर्ट। दोस्तों इसमें ग्लोबल जेंडर गैप यानी मेल और फीमेल में क्या जेंडर गैप है, कितनी किसकी प्राथमिकता होती है, कितनी वरीयता होती है दी जा रही है समाज में, तो उसके अकॉर्डिंग रिपोर्ट डेवलप की गई है। 2021 की रिपोर्ट आई है। तो दोस्तों पूछा गया है किसके द्वारा रिलीज की गई है, किसके द्वारा रिलीज की जाती है, तो दोस्तों याद रखिएगा ये रिपोर्ट आती है वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम। दोस्तों वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के द्वारा ये रिपोर्ट रिलीज की जाती है, हर साल रिलीज की जाती है। इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है कि वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम कहाँ पे है, तो इसका हेडक्वार्टर है दोस्तों, हेडक्वार्टर है कहाँ पे, ग्लैंड स्विट्जरलैंड में। दोस्तों याद रखिएगा ग्लैंड स्विट्जरलैंड में, ग्लैंड स्विट्जरलैंड में इसका हेडक्वार्टर है दोस्तों, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम का, वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के द्वारा कौन सी रिपोर्ट रिलीज की जाती है दोस्तों, याद रखिएगा global gender gap report report release की जाती है हर साल। इस साल भी रिलीज उसने किया है वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के द्वारा। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है, तो हेडक्वार्टर है ग्लैंड स्विट्जरलैंड यानी जेनेवा, ठीक है, ग्लैंड स्विट्जरलैंड में इसका हेडक्वार्टर है दोस्तों, याद रखिएगा। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आने वाले एग्जाम में हंड्रेड परसेंट आएगा, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, what is the theme of world autism awareness day. दोस्तों वर्ल्ड ऑटिज्म अवेयरनेस डे 2021 का थीम क्या थी दोस्तों? थीम क्या थी? तो मोस्ट इंपॉर्टेंट है वर्ल्ड ऑटिज्म डे का 2021 की थीम थी दोस्तों। ऑप्शंस में आप देख सकते हैं, डायरेक्टली हम ऑप्शन सी पे चलते हैं, ऑप्शन सी करेक्ट है। Inclusion in the work place, दोस्तों वर्क प्लेस में इंक्लूजन हुआ था। Challenges and opportunity in the post pandemic world, post pandemic world दोस्तों इंक्लू चैलेंजेस, चैलेंज कितने आ रहे हैं, अपॉर्चुनिटीज़ क्या हैं पोस्ट पेंडेमिक वर्ल्ड में, तो वही हमारी थीम थी दोस्तों। किसकी थीम थी? World autism days. Most important है world autism days awareness days की थीम क्या थी, तो इंपॉर्टेंट है दोस्तों, याद रखिएगा। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर आते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन है which state celebrate is foundation day of Utkal. दोस्तों नाम से ही समझ में आता होगा उत्कल दिवस किसके द्वारा सेलिब्रेट किया जाता है। फाउंडेशन डेज है दोस्तों, वन अप्रैल को सेलिब्रेट किया जाता है। वन अप्रैल को किसके द्वारा सेलिब्रेट किया जाता है? तो दोस्तों ओडिशा के द्वारा सेलिब्रेट किया जाता है। ओडिशा के द्वारा उत्कल दिवस सेलिब्रेट किया जाता है हर साल एक अप्रैल को दोस्तों, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर आते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट है दोस्तों। इसमें पूछा है बीमेस्टेक, बीमेस्टेक, बीमेस्टेक का फुल फॉर्म क्या है दोस्तों। तो इसमें कौन कौन फुल फॉर्म यानी कौन कौन सी कंट्री इंक्लूडेड है वही उसी के बारे में पूछा गया है। तो दोस्तों इसमें चार ऑप्शन दिए गए हैं, कौन सी कंट्री इंक्लूडेड नहीं है। तो दोस्तों आप देख सकते हैं इसमें ऑप्शन में है बीमेस्टेक में आप जानते हैं इसमें ब्राज़ील भी है दोस्तों, म्यांमार भी है, एम फॉर म्यांमार है, इंडिया भी है दोस्तों, श्रीलंका भी है एंड थाईलैंड भी है। तो दोस्तों कौन सी कंट्री नहीं है इसमें? तो आप जानते हैं तजाकिस्तान इसमें नहीं है। तो ऑप्शन सी करेक्ट है क्योंकि नहीं है तजाकिस्तान। म्यांमार है, श्रीलंका है, इंडिया भी है दोस्तों, इंडिया भी बिमस्टेक में इंडिया भी है दोस्तों। तो याद रखिएगा कौन कौन सी कंट्री इंक्लूडेड है दोस्तों। तो चलिए हम लिख देते हैं, इसमें ब्राज़ील है, ब्राज़ील है दोस्तों, म्यांमार है ही और इंडिया है दोस्तों, इंडिया है, थाईलैंड है दोस्तों, थाईलैंड भी है, T for Thailand and M for Myanmar हो ही गया, आई फॉर इंडिया हो गया, एस फॉर श्रीलंका है दोस्तों, श्रीलंका है। तो यानी इसमें जितनी कंट्री हैं ये one two three four five, five country का ये ग्रुप है दोस्तों। हमारे इंडिया के जो पास में यानी पड़ोसी जो कंट्री हैं उनका ग्रुप है दोस्तों, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो ध्यान दीजिएगा बिमस्टेक में कौन सी कंट्री नहीं इंक्लूडेड है। तो ऑप्शन में जो था तजाकिस्तान नहीं था, तो मोस्ट इंपॉर्टेंट है। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं दोस्तों। मोस्ट इंपॉर्टेंट है क्वेश्चंस की वेयर इंडिया, दोस्तों इंडिया का जो इंडिया का biggest floating solar power plant कहाँ पे लगाया जा रहा है? तो मोस्ट इंपॉर्टेंट है इंडिया का biggest floating solar power plant किसके द्वारा? एनटीपीसी के द्वारा लगाया जा रहा है। कहाँ पे? तेलंगाना में। मोस्ट इंपॉर्टेंट है तेलंगाना में, ऑप्शन ए करेक्ट है दोस्तों, याद रखिएगा। Biggest solar floating power plant है, बिगेस्ट फ्लोटिंग मतलब इंडिया का सबसे बड़ा फ्लोटिंग तैरता हुआ सोलर पावर प्लांट है। कहाँ पे लगाया जा रहा है दोस्तों? तेलंगाना में लगाया जा रहा है। मोस्ट इंपॉर्टेंट है, याद जरूर रखिएगा। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर भी बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है दोस्तों नया दोस्तों क्या है, who has taken over chief of staff western commandant. दोस्तों वेस्टर्न कमांडेंट के चीफ स्टाफ किसको नियुक्त किया गया है दोस्तों? वेस्टर्न कमांडेंट के चीफ स्टाफ किसको नियुक्त किया गया है? तो दोस्तों ऑप्शन बी बिल्कुल करेक्ट है, लेफ्टिनेंट मजिंदर सिंह को नियुक्त किया गया है दोस्तों। नियुक्त किया गया है किसको? Chief staff of western commandant. दोस्तों वेस्टर्न कमांडेंट का चीफ स्टाफ किसे नियुक्त किया गया है दोस्तों? तो लेफ्टिनेंट जनरल है मजिंदर सिंह, यानी मजिंदर सिंह जी को नियुक्त किया गया है दोस्तों। मोस्ट इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा मजिंदर सिंह को।
चलिए अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। मोस्ट इंपॉर्टेंट है जो जी के जी एस से रिलेटेड भी क्वेश्चन है दोस्तों। इसमें पूछा गया है बैकाल जीवीडी इन लेक कहाँ पे है दोस्तों। तो बैकाल लेक कहाँ पे है आप सभी को याद होना चाहिए, रसिया में है। तो यानी वर्ल्ड की दोस्तों अगर बात करें तो सबसे डीपेस्ट है, सबसे गहरी लेक कौन सी है दोस्तों? तो बाइकाल लेक है दोस्तों। बाइकाल लेक सबसे गहरी यानी वर्ल्ड की सबसे डीपेस्ट है दोस्तों, डीपेस्ट लेक है दोस्तों। लेक है कहाँ पे है दोस्तों, कहाँ पे है दोस्तों? तो याद रखिएगा कहाँ पे है लेक, ये है रसिया में है। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट है बाइकाल लेक कहाँ पे है दोस्तों, रसिया में है। इंपॉर्टेंट है तो याद रखिएगा, ज़रूर याद रखें, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। तो दोस्तों प्लीज़ अगर हमारे चैनल को वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कीजिएगा। ये गारंटी है इस वीडियो से रिलेटेड मुश्किल आप किसी भी कंपटीशन एग्जाम में आने वाले एग्जाम में बैठेंगे तो देखेंगे इस वीडियो से, इस वीडियो की बहुत ही आपकी हेल्पफुल, आपके लिए हेल्पफुल होगी। मोस्टली देखेंगे दो चार क्वेश्चंस इस वीडियो से, इसी टॉपिक इसी वीडियो से फंसेंगे यानी। तो सब वीडियो को लाइक कीजिएगा, प्लीज़ शेयर कीजिए अपने सभी फ्रेंड के पास एंड चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए। एंड पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, बेल आइकॉन को जरूर दबाएं। तो so thank you for watching दोस्तों, थैंक यू फॉर वॉचिंग दोस्तों। अगर चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिएगा, प्लीज़ सब्सक्राइब this channel दोस्तों। चलिए thank you for watching this.